Hello dear students, welcome to our YouTube channel Medico Nursing Classes. जैसा कि आप सब देख रहे हैं, आज की हमारी जो क्लास है, आज की हमारी जो क्लास है वो एमसेट NORCET के लिए MCQ series क्लास है, ठीक है, जिसके जिसमें हम जो भी प्रीवियस एग्जाम्स में जो क्वेश्चन आए हुए हैं उन क्वेश्चन को हम क्या कर रहे हैं, डिस्कस कर रहे हैं। और ये सारे क्वेश्चन आपके राजस्थान सी एच ओ की भर्ती आने वाली है उसमें भी हेल्पफुल रहेंगे, DSSSB की है, जिपमेर की चल रही है, पीजीआई चंडीगढ़ की नर्सिंग ट्यूटर की वैकेंसी निकली हुई है, ठीक है। तो इन सारी एग्जाम्स के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो आइए आज की क्लास शुरू करते हैं और शुरू करते हैं हमारा आज का टॉपिक। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन, हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है जो कि आपकी स्क्रीन पे आप देख रहे हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, the theory of hierarchy of need is called. The theory of hierarchy of needs is called, की hierarchy, hierarchy of theory of need है, हायरार्की थ्योरी ऑफ नीड है, वो क्या कहलाती है या क्या कहा जाता है उसको। तो ये वैसे ही बहुत ही ईजी क्वेश्चन है। जब आप नर्सिंग शुरू करते हो तो फर्स्ट डे से जैसे आप साइकोलॉजी पढ़ना शुरू करते हो, जैसे ही फर्स्ट नर्सिंग फर्स्ट ईयर के अंदर आप किसी भी जीएनएम कोर्स होगा चाहे बीएससी कोर्स किया होगा आपने, जैसे ही आप फर्स्ट ईयर क्लास के अंदर घुसते हो तो जैसे ही आपकी साइकोलॉजी की क्लास शुरू होती है तो थ्योरी ऑफ हायरार्की नीड है वो स्टार्ट हो जाता है। जैसे इंट्रोडक्शन की चैप्टर खत्म होने के बाद आपके पास जो नेक्स्ट चैप्टर आता है उसमें आता है कि theory of hierarchy, hierarchy theory of needs, ठीक है। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट थ्योरी है और बहुत कॉमन है, इस पर बहुत ज़्यादा एमसीक्यूज है वो आते हैं, ठीक है। तो इसमें हमसे जो एग्जामिनर ने जो हमसे क्वेश्चन पूछा है वो ये पूछा है कि theory of hierarchy of needs वो क्या कहलाती है या कौन सी होती है, ठीक है। जैसा कि आप सबको इसका आंसर पता है, कोई इसमें कोई वो ज़्यादा हार्डनेस है कि ये, ये जो आंसर है इसका बहुत ही हार्ड हो, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। तो इसके आंसर में है कि मास्लो, मास्लो हायरार्की थ्योरी या Maslow need hierarchy, Maslow need hierarchy या मास्लो हायरार्की थ्योरी, ये थ्योरी है जो कि थ्योरी ऑफ नीड के नाम से या हायरार्की ऑफ नीड के अकॉर्डिंग, हायरार्की ऑफ नीड के नाम से भी ये जानी जाती है। तो ये जो एमसीक्यू है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है, तो प्लीज़ थोड़ा सा इसको ध्यान में रखिएगा। तो अब हम देखते हैं थोड़ा सा कि मास्लो हायरार्की की जो थ्योरी है वो क्या है, ठीक है। तो मास्लो हायरार्की की जो थ्योरी है स्टूडेंट्स वो जैसे वो डिपेंड होती है हमारे बेसिक प्रिंसिपल्स के ऊपर। बेसिक प्रिंसिपल्स का मतलब है जैसे ही कोई भी इंडिविजुअल जैसे ही डेवलप होता है, बर्थ होता है उसका, ठीक है, जैसे जैसे वो ग्रोथ करता जाता है वैसे उसकी नीड्स है वो अपने आप में बढ़ती जाती हैं, ठीक है। जैसे ही सबसे पहले बच्चा डिलीवर होकर के बाहर आता है तो उसकी बेसिक नीड्स होती हैं, रोटी कपड़ा मकान उसको चाहिए होता है कि भाई टाइम पे खाना मिले, रहने के लिए जगह मिल जाए और पहनने के लिए कपड़े मिल जाए, ये सारा उसकी बेसिक नीड। धीरे धीरे जैसे जैसे वो ग्रोथ करता है, डेवलपमेंट की जो स्टेजेस है वो पार करता है, वैसे वैसे उसकी उसके अंदर जो नीड्स हैं वो डेवलप होती जाती हैं। तो हम देखते हैं Maslow hierarchy theory of need है। तो फर्स्ट वन जो लेवल आता है उसके अंदर, इसमें आता है फिजियोलॉजिकल नीड, फर्स्ट लेवल है Physiological, physiological need, physiological need रोटी कपड़ा मकान, ठीक है। दूसरा हम बात करें पहला लेवल, दूसरा हम बात करें, दूसरा लेवल आता है इसका safety and security, safety and security. जैसे कि रोटी कपड़ा मकान मिल गया, अब इसके बाद चाहिए सेफ्टी और सिक्योरिटी। सेफ्टी और सिक्योरिटी का मतलब होता है कि हाँ मुझे हर कोई आकर के मार रहा है, ऐसा नहीं होना चाहिए, सिक्योरिटी होनी चाहिए, मेरे चारों तरफ सेफ होना चाहिए, मेरा एनवायरनमेंट है वो सेफ होना चाहिए। जैसे कि मान लीजिए कोई बच्चा पैदा हुआ, ठीक है, डिलीवर होकर के बाहर आया, डिलीवर होकर के बाहर आने के बाद क्या करते हैं माँ बाप उसकी बेसिक नीड्स को कंप्लीट करते हैं, लेकिन जैसे जैसे वो बड़ा होता है, थोड़ा बड़ा होता है, तो उसका ध्यान भी रखा जाता है। सेफ्टी और सिक्योरिटी, जैसे कि आप सब जानते हैं कि टोडलर के केस के अंदर सेफ्टी और सिक्योरिटी का जो रोल है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि वो बच्चा आपस में मतलब खेलना भी शुरू कर देता है। जैसे ही वो एक से तीन साल के बच्चे को हम टोडलर बोलते हैं, उस समय बच्चे क्या करते हैं, काफ़ी ज़्यादा शैतान होते हैं, उनको समझ नहीं होती क्या सही है और क्या गलत है, तो हो सकता है कोई भी एक्सीडेंटल इंजरीज होने के, तो वहाँ पे हमें क्या करना होता है, उन बच्चों को सेफ्टी एंड सिक्योरिटी है वो प्रोवाइड करनी होती है, ठीक है। नेक्स्ट वन आता है, लेवल आता है, थर्ड वन लेवल आता है इसमें love and belongingness, love and belongingness, belongingness, ये इसका थर्ड लेवल है, ठीक है। लव एंड बिलोंगिंगनेस का मतलब होता है कि कोई भी इंडिविजुअल वो ये चाहता है, जब ये सारी नीड, सबसे पहले उसकी फिजियोलॉजिकल नीड कंप्लीट होगी, उसके बाद उसकी नीड कंप्लीट होगी <coughs> सेफ्टी एंड सिक्योरिटी की, उसके बाद उसकी नीड कंप्लीट होगी लव एंड बिलोंगिंग वाली, जो बिलोंगिंगनेस की जो नीड है वो अगर कंप्लीट होती है, उस नीड में वो ये चाहता है कि कोई मुझे मतलब समझे, कोई मेरे से जाना जाए, मैं, मेरा नाम है, मेरी आइडेंटिफिकेशन है, वो लोगों को पहचाने कि मुझे मेरे नाम से जाने, ठीक है, कोई मेरे से प्यार करे, ऐसी सारी चीज़ें वो उसकी इंडिविजुअल की क्या होती है, नीड्स होती हैं। फोर्थ वन नीड आती है स्टीम या सेल्फ स्टीम। सेल्फ स्टीम में ये वो, वो क्या करता है, जो मतलब समाज के लिए कुछ करने का काम, जो भी समाज के लिए कुछ करने की कोशिश करता है, ठीक है, और अपने आप को और ऊपर ले जाने की कोशिश करता है, अपनी जो नीड्स है उनको बड़ा करता है, नीड बढ़ा करके वो क्या करता है, दूसरे लोगों को भी मदद करने की कोशिश करता है। लास्ट इसमें जो लेवल आता है वो आता है सेल्फ एक्चुअलाइजेशन। सेल्फ एक्चुअलाइजेशन, और सेल्फ एक्चुअलाइजेशन का मतलब होता है कि जब वो ये सारी नीड्स कंप्लीट हो गई, उसके बाद वो क्या करता है, समाज के लिए, देश के लिए काम करने की कोशिश करता है, साथ के साथ वो अपने आप को जानने की कोशिश करता है कि मेरा, मेरी लाइफ का यहाँ पे क्या मोटिव है, मेरा बर्थ क्यों हुआ, इस चीज़ के बारे, आध्यात्म के बारे में वो ज़्यादा जानने की कोशिश करने में लग जाता है। तो ये है हमारी Maslow hierarchy of theory of Maslow hierarchy या थ्योरी ऑफ नीड्स, ठीक है, इन इसको बोलते हैं हम थ्योरी ऑफ नीड्स। और यहाँ पर स्टूडेंट्स आप देखोगे, यहाँ पर आप देखोगे कि इस तरीके से जैसे ये एरो जा रहा है वैसे ये नीड्स कंप्लीट होती जाती हैं, ठीक है। जैसे जैसे नॉर्मली अगर इस, इस ट्रायंगल, इसका एक ट्रायंगल बनाए, हम इसका अगर एक ट्राइंगल बनाते हैं तो इसका ट्राइंगल बनेगा ऐसे, ठीक है। यहाँ पर ऐसे ऐसे इसमें ये लेवल सब वो डिवाइड हो गए हैं। सबसे पहले एक नंबर पे ये होना चाहिए, दो पे ये, तीन पे ये, चार पे ये और पाँच पे ये, ठीक है। तो ये है Maslow hierarchy theory of needs, सबसे इंपॉर्टेंट है साइकोलॉजी में, सबसे पहले साइकोलॉजी और साइकेट्रिक में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं अदर ऑप्शंस, ठीक है। हमें ये पता लग गया कि इस क्वेश्चन का आंसर मास्लो हायरार्की है, Maslow hierarchy, theory of Maslow hierarchy है, ठीक है। तो अब बाकी जो क्वेश्चन बचे हैं उनमें हाई लेवल ऑफ परफॉर्मेंस, इसका कोई रिलेशन नहीं है इसके साथ, नीड्स का हाई लेवल ऑफ परफॉर्मेंस के साथ कोई रिलेशन नहीं है। नेक्स्ट वन हम बात करते हैं मैकक्लीलैंड नीड्स, सॉरी मैकक्लीलैंड की नीड्स की थ्योरी है, ये हमारा इसका राइट आंसर है, ये हमारा इसका राइट आंसर है। और मैकक्लीलैंड की नीड्स की थ्योरी है वो क्या कहती है, मैकक्लीलैंड की नीड्स की थ्योरी है उसमें तीन लेवल होते हैं, ठीक है। मैकक्लीलैंड की जो नीड्स की थ्योरी है उसमें हैज थ्री लेवल्स, थ्री लेवल, इसमें तीन लेवल होते हैं। फर्स्ट लेवल होता है इसमें need of achievement, need of achievement. ये क्वेश्चन आ सकता है अगर एग्जामिनर पूछे, इसको घुमाने की कोशिश करे, या ऐसा पूछ सकता है मैकक्लीलैंड की नीड थ्योरी है वो क्या होती है, कैसी होती है, कौन कौन से उसके लेवल है, ठीक है। तो फर्स्ट लेवल आता है नीड ऑफ अचीवमेंट। तो स्टूडेंट नीड ऑफ अचीवमेंट में क्या करता है, सबसे पहले जो भी इंडिविजुअल होता है वो क्या करता है, रिस्क लेने की कोशिश करता है। कोई भी काम को करता है, स्टार्ट करता है, तो उसमें वो क्या करता है, रिस्क लेता है, साथ ही साथ वो चैलेंजेस लेने की कोशिश करता है और उन चैलेंजेस को कंप्लीट करता है। जैसे जैसे वो चैलेंज को कंप्लीट करता जाता है उसकी ग्रोथ एंड डेवलपमेंट है वो बढ़ती जाती है, ठीक है। इसमें क्या करता है, टेक रिस्क, वो रिस्क लेने की कोशिश करता है, टेक चैलेंजेस, चैलेंजेस लेने की कोशिश करता है, ठीक है। और जैसे जैसे ये नीड कंप्लीट हो जाती है जो इंडिविजुअल वो मूव करता है सेकंड लेवल के ऊपर, और सेकंड लेवल है अपना need of affiliation, need of affiliation. Need of affiliation का मतलब है यहाँ पर इंडिविजुअल ये चाहता है, ठीक है, कि कोई उसके नाम से जाना जाए, मतलब उसका एक नाम हो कि हाँ मैं इस कंपनी में हूँ या मैं इस वार्ड में काम कर रहा हूँ या, ठीक है, वो होती है नीड ऑफ एफिलिएशन कि हाँ ये चीज़ मेरे से, मेरी वजह से जानी जानी चाहिए, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, want to belonging, want to belonging, ठीक है, बिलोंगिंग टू ए ग्रुप, कि वो अपना एक इंडिविजुअल ग्रुप बनाने की कोशिश करता है, कोशिश करता है कि वो उस ग्रुप के नाम से ही जाना जाए। जैसे कि हम, हम, हम हमारा ग्रुप क्या है, हम नर्सिंग के भी पर्सनल्स हैं, ठीक है। हम और हम बात करें तो हम एक इंडिविजुअल जो भी हमारा सेंट्रल गवर्नमेंट का जो भी हॉस्पिटल है, उस हॉस्पिटल में जिस भी हॉस्पिटल में हम काम कर रहे हैं उस हॉस्पिटल के नाम से हम जाने जाएँ, तो वो होता है हमारा नीड ऑफ एफिलिएशन की हमें एफिलिएशन में मिलना चाहिए। जैसे कि एफिलिएशन की मैं यहाँ पे आप, आपको समझाना चाहूँगा, जो भी आपके नर्सिंग कॉलेजेज या नर्सिंग स्कूल्स हैं उनके अंदर क्या होता है, एफिलिएशन लेना पड़ता है। जो भी कंट्रोलिंग, जो स्टेट कंट्रोल बॉडी होती है, चाहे वो आरएनसी होगा, चाहे वो राजस्थान नर्सिंग, राजस्थान नर्सिंग काउंसिल है, ठीक है, कोई स्टेट काउंसिल हो सकता है, कोई स्टेट यूनिवर्सिटी हो सकती है, वो सारी चीज़ें वहाँ पे क्या है, कॉलेज ये चाहेगी कि एफिलिएशन उसका बना रहे, ठीक है। एफिलिएशन होगा तभी जा कर के वो उस कॉलेज के अंदर क्या कर पाएंगे, जो अपना जो कोर्स है उसको वो रन कर पाते हैं। नेक्स्ट थर्ड वन इसका जो लेवल आता है, इसका थर्ड वन लेवल आता है need of power, need of power, power की ज़रूरत है। अब नीड ऑफ पावर में क्या करता है, want to control others, want to control others, want to control other, दूसरे लोगों को कंट्रोल करने की कोशिश करता है। जैसे कि हमारे घर में हमारे बड़े होते हैं, ठीक है, पापा, मम्मी, दादा, चाचा, ठीक है, ये क्या होते हैं, यहाँ पर है नीड ऑफ पावर, उनके पास पावर है, वो हमें कंट्रोल करके रखते हैं, वो हमारे बिहेवियर पे कंट्रोल करते हैं, वो हमारी एक्टिविटीज़ पे कंट्रोल करते हैं, ये करना है, ये नहीं करना है, ये करना है तो ऐसे करना है, ये करो वो करो। तो ये क्या होता है, पावर होता है। जैसे जैसे इंडिविजुअल ग्रोथ करता है, डेवलप होता है, वैसे वैसे उसको किस चीज़ की ज़रूरत पड़ती है, उसको अपने मेंटल हेल्थ के लिए ग्रोथ करने के लिए उसको पावर की ज़रूरत भी पड़ती है कि हाँ आप, आ, जैसे जैसे एज बढ़ती जाती है वैसे वैसे पावर है वो इंडिविजुअल बढ़ाता जाता है अपने, ठीक है। तो ये है मैकक्लेलैंड की थ्योरी ऑफ नीड, ये है मैकक्लेलैंड की थ्योरी ऑफ नीड। प्लीज़ आप इसको नोट कर लीजिएगा, ठीक है, ताकि आप इसको भूले नहीं, आपको ये भी क्लियर हो कि मैकक्लेलैंड की थ्योरी ऑफ नीड है वो क्या कहना चाह रही है। नेक्स्ट एक ऑप्शन और बच गया अपना, ठीक है, तो ये गलत है, ये भी गलत है, अपना एक ऑप्शन सही था, ये वाला भी अपना गल, गलत है। हिर्ज़नबर्ग की टू फैक्टर थ्योरी, ये वाली थ्योरी क्या कहती है, हिर्ज़नबर्ग की टू फैक्टर थ्योरी। हिर्ज़नबर्ग की जो टू फैक्टर थ्योरी है वो है एक motivation theory, it's an motivation theory, motivation theory, ये एक मोटिवेशन की थ्योरी है। हिर्ज़नबर्ग की जो थ्योरी है वो क्या है, एक मोटिवेशन की थ्योरी है, ठीक है स्टूडेंट। मोटिवेशन की थ्योरी है, इसमें दो फैक्टर होते हैं। पहला फैक्टर होता है इसमें आपका, आ, पहला इसके अंदर जो फैक्टर होता है, इसके अंदर हमारे दो फैक्टर होते हैं, has a two factors, has टू फैक्टर्स, इसके अंदर दो फैक्टर होते हैं। पहला इसका फैक्टर होता है वो होता है factor of motivation, factor of motivation, factor of motivation, motivation का फैक्टर। दूसरा आपका जो फैक्टर होता है वो होता है फैक्टर ऑफ हाइजीन। दूसरा आपका जो फैक्टर होता है वो होता है फैक्टर ऑफ हाइजीन, ठीक है। ये दो फैक्टर होते हैं इस थ्योरी के अंदर, ठीक है। इन दोनों फैक्टर्स के अंदर स्टूडेंट्स क्या होता है, फैक्टर ऑफ हाइजीन में, फैक्टर ऑफ हाइजीन में इंडिविजुअल क्या करता है, अपने आसपास के लोगों के साथ, अपने वर्क पैलेस के ऊपर, अपनी कम्युनिटी के अंदर, अपनी सोसाइटी के अंदर, ठीक है, जो भी रिलेशन होते हैं, smooth relation, smooth relation with community and work place, जहाँ पर वो काम कर रहा है वहाँ, और सोसाइटी, ठीक है, सोसाइटी के अंदर वो क्या करता है, अपनी जो रिलेशंस होते हैं उन रिलेशंस को स्मूथ करने की कोशिश करता है, साथ के साथ में कोशिश करता है कि उसका जो रिलेशन है अपने पीयर ग्रुप्स के साथ रिलेशन है वो क्या चले उसका अच्छा है। तो ये तो होता है factor of hygiene. Factor of hygiene में यहाँ पे यही, यही समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि जो इंडिविजुअल है वो दूसरे लोगों के साथ कनेक्ट होता है और उस रिलेशन को बहुत ही अच्छे हाइजीनिक तरीके से वो मेंटेन करना, मेंटेन करने की कोशिश करता है। मैं यहाँ पर हाइजीन का मतलब ये नहीं है कि नहाना धोना है, साफ सफाई है, यहाँ पे हाइजीन का मतलब है कि कॉन्फ्लिक्ट्स ना हो, ठीक है, रिलेशनशिप के बीच में कॉन्फ्लिक्ट ना हो, ठीक है। नेक्स्ट हमारा है theory of factor of motivation. Factor of motivation के अंदर क्या है, वो क्या करता है, जॉब अचीव करने की कोशिश करता है। कोई भी इंडिविजुअल है वो क्या करता है, जॉब अचीवमेंट्स, जॉब अपनी जॉब कर रही हो, कर रहा है और उस जॉब के अंदर वो क्या कर रहा है, कोशिश कर रहा है अचीवमेंट्स की, ठीक है, अचीवमेंट्स प्राप्त करने की, कुछ अच्छा काम करने की, ताकि उस अचीवमेंट के बदले में उसको रिकॉग्निशन मिले। दूसरा फैक्टर कहता है आपका जॉब अपॉर्चुनिटीज, जॉब अपॉर्चुनिटीज। और नेक्स्ट जो इंडिविजुअल है वो कोशिश करता है मोटिवेशन के थ्रू कि वो अपनी जॉब अपॉर्चुनिटीज़ को क्या कर सके, इंक्रीज कर सके, उसके पास मल्टीपल ऑप्शंस होगी, वो वहाँ पर भी जा कर के जॉब कर सकता है। तो ये फैक्टर है, ठीक है। हिजनबर्ग की टू फैक्टर थ्योरी है, ये एक मोटिवेशनल थ्योरी है। हिजनबर्ग की थ्योरी किसके लिए है, मोटिवेशन के लिए। और मास्लो हायरार्की और मैकक्लेलैंड की जो थ्योरी है वो है थ्योरी ऑफ नीड, ठीक है। हिजनबर्ग की, हिजनबर्ग की जो थ्योरी है, टू फैक्टर थ्योरी है, वो किसके लिए, मोटिवेशन की थ्योरी है, ठीक है स्टूडेंट, याद रखिएगा। हिजनबर्ग की जो थ्योरी है वो किसके लिए, मोटिवेशन की थ्योरी है। और इसमें क्या होता है, टू फैक्टर होता है, पहला मोटिवेशन होता है, दूसरा इसमें होता है हाइजीन होता है। ठीक है, ये टू फैक्टर थ्योरी है। और इसके अंदर क्या होता है, हाइजीन में अपने रिलेशनशिप को मतलब अच्छे से रखने की कोशिश करता है, हाइजीनिक तरीके से रिलेशनशिप को रखने की कोशिश करता है, मोटिवेशन में अपने करियर में ग्रोथ करता है, साथ के साथ अपनी जॉब अपॉर्चुनिटीज़ को बढ़ाता है, जॉब अचीवमेंट्स, नई नई अचीवमेंट्स प्राप्त करने की कोशिश करता है और साथ में चाहता है कि उस अचीवमेंट्स का उसको क्या मिले, रिकॉग्निशन मिले। तो ये है अपने पहला क्वेश्चन जिसके बारे में पूरा डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन मैंने शायद आपको दिया है, जिसमें आपको हर ऑप्शन क्लियर कर रहा है कि ये क्यों है और ये क्यों नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अपन मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है देखिए स्टूडेंट्स, नेक्स्ट क्वेश्चन ये कह रहा है अपना कि नेक्स्ट क्वेश्चन में बोला गया है कि Sengstaken Blakemore tube method is use to control bleeding, method is control to use bleeding in which conditions, कि कौन सी कंडीशंस के अंदर, कौन सी कंडीशंस के अंदर सेंगस्टन ब्लैकमोर ट्यूब का यूज किया जाता है। ठीक है, सेंगस्टन ब्लैकमोर ट्यूब है वो किस कंडीशन के अंदर यूज की जाती है। तो स्टूडेंट्स यहाँ पर जो इन, जो भी ये ट्यूब आई है, ये ट्यूब है, ये बिलोंग करती है अपने GI tubes, tubes used in gastro intestinal, gastrointestinal system. ठीक है, गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल सिस्टम में जो ट्यूब्स यूज की जाती है उसी के अंदर इसको भी पढ़ाया हुआ है। ठीक है, मैंने ये सेंगस्टन ब्लैकमोर ट्यूब के बारे में बताया हुआ है। आप Medico Nursing Classes चैनल के, Medico Nursing Classes के YouTube चैनल पे जाकर के आप देख सकते हैं डिफरेंट टाइप ऑफ ट्यूब। ठीक है, उसमें मैं पूरा अच्छे से आपको बताया हुआ है। तो हम बात करते हैं सेंगस्टन ब्लैकमोर ट्यूब। ठीक है, सेंगस्टन ब्लैकमोर ट्यूब है वो जीआई सिस्टम के अंदर काम में ली जाती है। अब क्या काम आती है उसके बारे में हम बात करते हैं। सेंगस्टन ब्लैकमोर ट्यूब है वो इस कंडीशन में काम में ली जाती है, मैं बताऊंगा। ठीक है, तो इसमें सबसे पहले है हिमेटेमेसिस, पहला ऑप्शन है हिमेटेमेसिस, दूसरा ऑप्शन है गैस्ट्राइटिस। ठीक है, दूसरा ऑप्शन है इसका गैस्ट्राइटिस, और तीसरा ऑप्शन इसका है, तीसरा ऑप्शन है इसका मेलिना। ठीक है, और चौथा ऑप्शन है इसोफेजियल वेरिस। ठीक है, तो हम सबसे पहले बात करते हैं कि सेंगस्टन ब्लैकमोर ट्यूब यूज कहाँ होते हैं या क्या ट्यूब होते हैं। सेंगस्टन ब्लैकमोर ट्यूब की अगर आप बात करो तो इस ट्यूब के तीन ल्यूमन होते हैं। ठीक है, तीन ल्यूमन होते हैं। ठीक है, पहला एक ये होता है, दूसरा ये होता है और तीसरा यहाँ होगा। तीन ल्यूमन होते हैं, ऐसे करके कुछ ये ट्यूब होती है।
ठीक है, ऐसा इसका ऊपर बनाता हूँ, सेंगस्टन ब्लैकमोर ट्यूब इस प्रकार की कोई ट्यूब होती है और ये ट्यूब काम में ली जाती है इसोफीजियल वेरिस में, ये काम में ली जाती है इसोफीजियल वेरिस, वेरिसिस, इसोफीजियल वेरिसिस में इसको हम काम में लेते हैं। तो इस ट्यूब में क्या होता है, सबसे पहले तो हम बात करते हैं कि इसोफीजियल वेरिसिस होता क्या है। ये इसी क्वेश्चन का राइट आंसर है कि इसोफीजियल वेरिसिस होता क्या है। इसोफीजियल वेरिसिस एक कंडीशन है, ठीक है, जिसके अंदर क्या होता है, डायलेशन ऑफ, डायलेशन ऑफ वेन्स और blood vessels, blood vessels into the oesophagus. Oesophagus के अंदर, इसोफेगस के अंदर क्या होता है, जो पर्टिकुलर वेन्स होती है उन वेन्स का क्या हो जाता है स्टूडेंट्स, डायलेशन हो जाता है, जिसकी वजह से वहाँ पे ब्लीडिंग का रिस्क वो बढ़ जाता है। और इसका मेन रीज़न होता है आपका पोर्टल हाइपरटेंशन, पोर्टल हाइपरटेंशन इसका एक रीज़न होता है। दूसरा इसका रीज़न होता है G E R D, G E R D का मतलब gastro oesophageal reflux, gastro oesophageal reflux disease. ये इसके मेन होते हैं जिनकी वजह से क्या होता है, इसोफी-, इसोफिगस के अंदर जो वेन्स होती हैं, ब्लड वेसल्स होती हैं, उनका क्या हो जाता है, डायलेशन हो जाता है। और उनको प्र-, उनकी ब्लीडिंग को प्रिवेंट करने के लिए, उनके रप्चर होने से बचाने के लिए, उनके रप्चर को प्रिवेंट करने के लिए क्या किया जाता है, सेंगस्टन ब्लैकमोर ट्यूब का यूज किया जाता है स्टूडेंट। सेंगस्टन ब्लैकमोर का क्या किया जाता है, ट्यूब का यूज किया जाता है, ठीक है। इसमें क्या किया जाता है, इस ट्यूब को इसोफिगस में एंटर किया जाता है, इंसर्ट किया जाता है इसोफिगस में। इसोफिगस में इंसर्ट करके इसके ऊपर आप जो ये देख रहे हो, ठीक है, जो आप इसके ऊपर ये देख रहे हो, यहाँ से इसको बना देते हैं, ठीक है। यहाँ पर जो रेड मैंने बनाया है, जो रेड वाला मैंने फिलअप किया है, वो होता है एक बैलून, जैसे कि अपनी यूरिनरी ब्लेड, जो यूरिनरी कैथेटर होता है, ठीक है, कैथेटर होता है सिलिकॉन का, ठीक है, और रबर लेटेक्स का, उसके अंदर जो बैलून होता है इस कैथेटर को फिक्स करने के लिए, वैसे इसमें भी ये बैलून का काम करती है। और इसमें ये बैलून का काम करती है ना, इसमें जब भी ये बैलून का काम करेगी तो ये बैलून क्या करेगा, जैसे हम इसको इंसर्ट कर देते हैं और इंसर्ट करने के बाद हम क्या करेंगे स्टूडेंट्स, इसको इंसर्ट करने के बाद हम क्या करते हैं, इंसर्ट करने के बाद इस बैलून को हम इन्फ्लेट कर देते हैं। इन्फ्लेट करने से क्या होगा, मान लीजिए ये आपकी इसोफेगस हो गई, ठीक है, ये आपकी इसोफेगस हो गई। अब इस इसोफेगस के अंदर हमने क्या किया, हमने एक ट्यूब डाली है और ये जो ट्यूब है, ठीक है, ये हमने ट्यूब डाल दी ऐसे करके, ठीक है। जैसे ही हम इस ट्यूब को, रेड वाली ट्यूब को हम क्या करेंगे, इन्फ्लेट करेंगे। मैं पूरा नहीं बना रहा हूँ समझाने के लिए, ठीक है, क्योंकि मुझे थोड़ा सा जल्दी कंप्लीट करना है इसको, ठीक है, तो काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाएगा अगर हम एक एक ही क्वेश्चन पे बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट करेंगे तो। सेंगस्टन ब्लैकमोर ट्यूब को इन्फ्लेट करेंगे, इन्फ्लेट करेंगे तो क्या होगा, ये इधर की तरफ प्रेशर लगाएगी on the wall of oesophagus, pressure on the pressure on wall of oesophagus, wall of oesophagus pressure लगाएगी और उन वेन्स को क्या कर देगी, सिकोड़ के रखेगी, रप्चर होने से प्रिवेंट करती है, ठीक है। ये है अपनी सेंगस्टन ब्लैकमोर ट्यूब जो कि इसोफेजियल वेरीज के अंदर काम में ली जाती है, ठीक है। Melaena, blood in stool, blood in stool, ठीक है। अब ब्लड इन स्टूल है वो भी दो प्रकार का होता है, एक तो होता है हिमेटोकेजिया, एक होता है मेलिना, ठीक है। हिमेटोकेजिया और हिमेलिना, हिमेटोकेजिया मतलब फ्रेश ब्लीडिंग, हिमेटोकेजिया का मतलब होता है फ्रेश ब्लीडिंग इन स्टूल, और मेलिना का मतलब होता है old bleeding, old bleeding in stool, stool के अंदर ओल्ड ब्लीडिंग उसे बोला जाता है melaena. Gastritis, inflammation of stomach, और हिमेटेमेसिस मतलब ब्लड इन वॉमिटिंग। तो इन सबको प्रिवेंट करने के लिए सेंगस्टन ब्लैकमोर ट्यूब का कोई यूज नहीं है। सेंगस्टन ब्लैकमोर ट्यूब कहाँ काम में आती है स्टूडेंट? सेंगस्टन ब्लैकमोर ट्यूब काम में आती है आपकी हिमेटेमेस एसोफेजियल वेरीज के अंदर, जहाँ पे वो क्या करती है, इन्फ्लेट होने के बाद रप्चर होने से प्रिवेंट करती है। ध्यान रखने की बात है, इसके अंदर जो प्रेशर होता है सेंगस्टन ब्लैकमोर की ट्यूब के अंदर, वो प्रेशर है वो एक अप्रोप्रिएट प्रेशर होना चाहिए। ज़्यादा प्रेशर होगा तो वहाँ पे क्या हो सकता है, नेक्रोसिस हो सकता है, और एक रेगुलर इंटरवल के ऊपर हमें इस प्रेशर को रिलीज़ करके थोड़ी देर के लिए हमें छोड़ना होता है, ताकि वहाँ के ब्लड सप्लाई जो भी कंप्रेसेस जो टिश्यूज़ थे उनके अंदर प्रॉपर ब्लड सप्लाई है वो वापस से एस्टेब्लिश हो सके। अगर ज़्यादा देर तक इसको ज़्यादा प्रेशर पे ज़्यादा देर तक रखेंगे जिससे क्या हो सकता है, इसोफ जो इसोफिगस है उसके अंदर नेक्रोसिस हो सकता है। तो इस चीज़ का हमें खास तौर से ध्यान रखना चाहिए। मान लीजिए कोई इमरजेंसी सिचुएशन हो गई है, ठीक है, तो इसमें हमें क्या करना है, इमीडिएटली हमें क्या करना है, जब भी एसोफेजियल वेरीज का पेशेंट या जैसे जैसे जिस पेशेंट को सेंगस्टन ब्लैकमोर ट्यूब लगी हुई है, तो सिचुएशन के अंदर हमें क्या करना है, पेशेंट की बेड साइड पर एक सीजर हमेशा अवेलेबल रखनी है। क्यों रखनी है सीजर अवेलेबल? इसलिए रखनी है, अगर कोई भी इमरजेंसी सिचुएशन होती है जिसके अंदर पेशेंट को प्रॉब्लम हो रही है इस, इस, इस सेंगस्टन ब्लैकमोर ट्यूब की वजह से, ठीक है, सेंगस्टन ब्लैकमोर ट्यूब की वजह से अगर कोई प्रॉब्लम हो रही है तो उस सिचुएशन के अंदर हमें क्या करना है, इमीडिएटली हमें ट्यूब को बाहर से कट करना है, जिससे क्या होगा, जो आपका ये जो बैलून था इसका ट्यूब का जिसके अंदर हवा भरी हुई थी वो हवा सिकुड़ बाहर निकलेगी और ये ट्यूब सिकुड़ करके हम इसको इमीडिएटली बाहर निकाल के हमें जो भी इंटरवेंशन पेशेंट की लाइफ को सेव करने के लिए ज़रूरी है वो इंटरवेंशन हम कर सकते हैं। तो इसके लिए इस, इस जैसे जब भी आप ऐसे पेशेंट की केयर कर रहे हो या ऐसा आपके पास क्वेश्चन आता है, एमसीक्यू आता है एग्जाम के अंदर, नॉर्सेट के अंदर, DSSSB के अंदर, कहीं पर भी, तो आपको इस तरीके से इस चीज़ का आंसर करना है। आई होप मैं इस क्वेश्चन को अच्छे से एक्सप्लेन करने में सक्सेसफुल रहा हूँ। आज की क्लास में इतना ही। आई होप मेरे द्वारा प्रोवाइड किए जा रहे lecture videos आपकी nursing officer recruitment examination की प्रिपरेशन में आपकी हेल्प कर रही होंगे। Please like, share and subscribe. Thank you so much.